तो अब बनाने वाले मैगी बरेयागी बनाने के लिए मैने वैजटेबल चौप कर लिया तो यह दाल, देखिए, मैंने प्याज भूंज लिया है प्याज और मिर्ची इसको light brown होने तक भूंज लेना है, यह मेरा लगभग light brown हो गया है अब हमें इसमें डालना है टमाटर तो यह देखी हमें टमाटर कट कर लिया है अब हम इसे डालते हैं इसमें तो यह देखिए मैंने इसमें सारे टमाटर डाल दिया है अब इसे दो मिनट तक पखने देंगे अब इसमें हलका सा नमक डाल देते हैं इसे टमाटर जल्दी गलेगा अब इसे घाट लेना है और कलर आने के लिए अच्छा इसमें इसमें अच्छे से मिला लेना है अच्छे से बुंच के इसके बाद इसमें पानी डालना होगा अब यह अच्छे से बुंच आ गया इसमें पानी डालना है अब इसमें पानी डालना है अब इसमें पानी डालना है अब इसमें पानी डालना है थोड़ा थोड़ा करक जोड़ने के बाद पूर अच्छे से पाने डाल के मिला के रख देना है दो मिलेट इसे रख देता है यह टू मिलेट हो गया अब इसमें हलका और पाने डालना है मैं थोड़ा जादा डाल जी हूं सब्सक्व 물वेकर उलटा पूलटा करना हमारे मैंगी को चूर के डाल दीए अब इसकी मैगी मसारा डालने के बारी है तो चलिए डालते हैं तो गाइस अब हमारी मैगी बॉइल हो रही है देखिए अब देख सकते हैं अब बबल भी हो रहा है अब इसमें मैगी मसाला डाल देता है यह तीनों पैकेट को आराम से मैं डाल देती हूं तो मैंने इस के बाद यह किया है जो मैंने अगला में यह के यह चुझा सब को उठाए और डाले नने के बाद मसाला इसको अच्छे से मिलाने का और पक जाने के बाद क्हाने और इसको बनने में फाइब मिनिट्स लगेगा तो यह देखिए इसमें बॉइलिंग आ रहा है बस अब इसे बनने में टू मिनिट्स है पुरा भाव में निकल रही आप देख सकते हैं तो यह हमारी मेगी रेड़ी है अब में से चली खाने हैं